नमस्कार, कक्षा छः एक्सरसाइज तीन पॉइंट चार का पहला प्रश्न हम कर रहे हैं, सार्व गुणनखंड निकालो। हमारे पास संख्याएँ हैं पैंतीस और पचास, हमने इनका सार्व गुणनखंड निकालना है। तो सबसे पहले देखिए मैंने पैंतीस लिखा, पैंतीस के गुणनखंड हम देखेंगे। पैंतीस सबसे पहले एक से शुरू करते हैं, एक के पहाड़े में पैंतीस आएगा ही आएगा, एक गुना पैंतीस। दो के पहाड़े में पैंतीस नहीं आता है क्योंकि यह विषम संख्या है। तीन के पहाड़े में तीन दह तीस, ग्यारह तिया तैंतीस, बारह तिया छत्तीस, तो पैंतीस नहीं आता तीन के पहाड़े में, ठीक है। उसके बाद है चार के पहाड़े में नहीं आएगा, पाँच के पहाड़े में आता है, पाँच सते पैंतीस। छः के पहाड़े में पैंतीस नहीं आता, सात के पहाड़े में आता है, सात हमने लिख लिया। आठ के पहाड़े में भी पैंतीस नहीं आता, आठ चौके बत्तीस, आठ पाँच चालीस। नौ के पहाड़े में भी नहीं आता, नौ तीय सताईस, नौ चौके छत्तीस, पैंतीस नहीं आता नौ के पहाड़े में। और कोई पहाड़ा ऐसा नहीं है जिसके पहाड़ में पैंतीस आता हो। अब हम लिखते हैं यहाँ पे पचास के गुणनखंड, किस किस के पहाड़ में पचास आता है, तो पचास तो बहुत सारे पहाड़ों में आता है। देखो सबसे पहले एक के पहाड़ में पचास एकम पचास, दो के पहाड़ में आएगा, बिल्कुल आएगा, पच्चीस दूना पचास। तीन के पहाड़े में पचास आएगा, देखो तीन, अगर हम देखें पंद्रह तीय पैंतालीस, सोलह तीय अड़तालीस, सतारह तीय इक्यावन, तो पचास नहीं आता तीन के पहाड़ में। चार के पहाड़ में भी पचास नहीं आता, बारह चौके अड़तालीस, तेरह चौके बावन, पचास नहीं आता चार के पहाड़ में। पाँच के पहाड़े में पचास आएगा, पाँच दह पचास। छः के पहाड़े में नहीं आएगा, सात के पहाड़े में नहीं आता, आठ के पहाड़े में नहीं आता, नौ के पहाड़े में नहीं आता, दस के पहाड़े में आता, दस लिख लिया। इसी प्रकार से ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, बेटा किसी नंबर में नहीं आता। पच्चीस के पहाड़े में पचास आता है, वो हम लिख चुके हैं। पचास के पहाड़े में आता है, वो भी लिख चुके हैं। अब हम इनको लिखते हैं जैसे हम पहले लिखते थे। क्या लिखेंगे? पैंतीस के गुणनखंड। तो पैंतीस के गुणनखंड यानी किन किन पहाड़ों में पैंतीस आया? एक, पाँच, सात और पैंतीस। इसी प्रकार से पचास के गुणनखंड देखो, एक, दो, पाँच, दस, पच्चीस और पचास। तो अब हमने इनमें से देखना है कि सार्व गुणनखंड कौन से हैं। ठीक है बच्चों, सार्व जो दोनों में होंगे। देखो एक ऊपर भी है नीचे भी है, दो नीचे है लेकिन ऊपर नहीं है, पांच ऊपर भी है नीचे भी है, सात ऊपर है लेकिन नीचे नहीं है, पैंतीस ऊपर है लेकिन नीचे नहीं है, दस नीचे है लेकिन ऊपर नहीं है, पच्चीस नीचे है लेकिन ऊपर नहीं है, पचास नीचे है लेकिन ऊपर नहीं है। ठीक है बच्चों, इसका मतलब सिर्फ दो ही नंबर ऐसे हैं जो पैंतीस और पचास के सार्व गुणनखंड है। कौन कौन से? एक और पाँच। आशा करता हूँ ये आपको अच्छे से समझ आया होगा। यदि आपको समझ आए तो हमारे वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा बच्चों। इस प्रश्न के बाकी भाग देखने के लिए आप यूट्यूब पर हमारे बाकी वीडियोस को देख सकते हैं। धन्यवाद।